Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं breathing and exchange of gases chapter के ncert बेस्ड mcqs। यहाँ पर हम टोटल 21 क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे प्योरली ncert बेस्ड। इससे पहले हम डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन के भी करवा चुके हैं, अगर आपने वो चैप्टर नहीं देखा तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। हमारा मेन जो फोकस रहेगा वो ये रहेगा कि हम इन क्वेश्चंस के थ्रू जो है वो पूरे चैप्टर की क्विक रिवीजन कर लें एक mcqs की फॉर्म में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। आप हमें लास्ट में बताना कि आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट होते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, which of the following feature is common in alveoli of the lungs and villi of the intestine in the mammals. यानी हमें ये बताना है कि जो एल्वियोलाई ऑफ द लंग्स होती है और इंटेस्टाइन के अंदर जो विलाई होती है उनके अंदर क्या कॉमन फीचर है। ऑप्शन दिए गए हैं provide a large surface area, second है हैव सीलिएटेड एपिथेलियम, सी है are suited for diffusion of gases and option D है have rich supply of blood vessel and lymph ducts. तो इनमें कॉमन क्या है, जो एल्वियोलाई होती है वो भी सरफेस एरिया को इंक्रीज करती है और विलाई जो होती है इंटेस्टाइन के अंदर वो भी एब्जॉर्प्शन के लिए सरफेस एरिया को इंक्रीज करती है। तो हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा option A, provide a large surface area. Okay, next हमारा सेकंड क्वेश्चन है, partial pressure of oxygen in inspired and expired air is fill in the blanks and dash mm of Hg। यानी जो पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन है वो इंस्पायर्ड एयर के अंदर और एक्सपायर्ड एयर के अंदर कितना कितना होगा। ऑप्शन दिए गए 146 mm of Hg, 159 and 40 mm of Hg, 159 and 90 mm of Hg and 195 mm of Hg। Inspired air कौन सी होगी, जो कि एटमॉस्फेरिक एयर के अंदर जो पार्शियल प्रेशर होगा। अब एटमॉस्फेरिक एयर के अंदर कितना होता है, वो होता है 159। ओके, अब आप पूछोगे कि एक्सपायर्ड एयर के अंदर कितना होगा, तो वो जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के अंदर जो पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन है वो पूछना चाह रहा है। तो डीऑक्सीजनेटेड जो पार्शियल प्रेशर होता है वो कितना होता है, 40 होता है एम एम ऑफ एच जी। तो हमारा आंसर आ जाएगा option B, that is 159 and 40 M M of H G. Okay, next हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमसे पूछा गया which of the following statement sequence is correct to initiate expiration. यानी हमें बताना कि यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट सीक्वेंस बताना है, अगर हमें एक्सपिरेशन को इनिशिएट करना है तो किस किस तरह से क्या क्या चीज़ें होगी। फर्स्ट बोला गया है relaxation of external intercostal muscles and return of diaphragm and sternum to their normal position. Second है air expelled from the lungs and third है volume of the thorax decrease and fourth है इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर इंक्रीज। यानी हमें ये बताना है कि सबसे पहली चीज़ें क्या होगी अगर हम एक्सपिरेशन करना है तो।
सबसे पहले क्या होगा, यहाँ पर जो एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स है उनके अंदर रिलैक्सेशन आएगी और जो डायफ्राम है वो भी रिटर्न हो जाएगा अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे। इसके अलावा स्टर्नम जो है वो भी ओरिजिनल पोजीशन पे पहले जो है वो अपनी पोजीशन पे आएगा। तो ये जो सीक्वेंस है वो सबसे पहले होगा। ओके, देन उसके बाद में जो सेकंड क्या होगा, वहाँ पर वॉल्यूम ऑफ द थोरेक्स है वो डिक्रीज हो जाएगी। उसकी वजह से क्या होगी, जो थोरेक्स की वॉल्यूम है वो डिक्रीज हो जाएगी। देन क्या होगा, जो इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। और अगर एक बार इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर इंक्रीज हो गया तो एयर क्या हो जाएगी, एक्सपेल्ड हो जाएगी लंग से। तो यहाँ पे सबसे पहला जो सीक्वेंस है वो फर्स्ट आना चाहिए, then third, then fourth and then जो वो सेकंड। तो हमारा करेक्ट सीक्वेंस आएगा first, third, fourth and second. तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, total lung capacity is approximately, यानी हमें ये बताना है कि टोटल लंग कैपेसिटी जो वो कितनी हो सकती है, 1200 मिलीलीटर, 2400 मिलीलीटर, 4000 मिलीलीटर या 5800 मिलीलीटर। तो टोटल लंग कैपेसिटी कितनी होती है। अब आपको पता होना चाहिए कि टोटल लंग कैपेसिटी के अंदर क्या क्या इंक्लूड करते हैं हम। हम कहते हैं सबसे पहले जो टाइडल वॉल्यूम है उसको, फिर हम क्या कहते हैं जो इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम होती है उसको भी, फिर हम एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम को भी, और फिर रेजिडुअल वॉल्यूम को, उन सबको मिला के क्या कहते हैं टोटल लंग कैपेसिटी। अब टाइडल वॉल्यूम कितनी होती है, ये होती है हमारी 500। ओके, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितनी होती है, ये हो सकती है हमारी 2500 से 3000 तक। ओके, उसके बाद में हमारी जो ई आर वी है वो कितनी हो सकती है, वो हो सकती है हमारी 1000 टू 1100, और हमारी आर वी कितनी हो सकती है 1100 टू 1200। तो यहाँ पर जब हम इन सबको टोटल करेंगे तो वो हमारा निकल के आएगा कितना, 5800 मिलीलीटर। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो देख लेते हैं फिफ्थ नंबर। यहाँ पे बोला गया the volume of air involve in breathing movement can be estimated by using, यानी जो ब्रीदिंग के टाइम पे वॉल्यूम ऑफ एयर इन्वॉल्व होती है ब्रीदिंग के अंदर, उसको हम कैसे एस्टिमेट कर सकते हैं, किस चीज़ का यूज़ करके, स्पीडोमीटर, स्पायरोमीटर, एरोमीटर या फिर ओडोमीटर। प्योर ncert है, बहुत आसानी से आंसर आ जाना चाहिए। वो कौन सा होता है, स्पायरोमीटर होता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो सिक्स है। यहाँ पे बोला गया volume of the air that will remain in the lungs after a normal expiration this include, यानी अगर हम एक बार जो है वो हमारी वॉल्यूम एयर की जो लंग्स के अंदर रह जाती है, अगर हम एक बार नॉर्मल एक्सपिरेशन करते हैं उसके बाद में भी, तो उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ आती है, T V E R V, T V I R V, E R V plus R V या फिर V C plus I R V. तो आपको बता दूं इस चैप्टर में जो भी शॉर्ट फॉर्म है वो भी आपको याद रखनी पड़ेगी, क्योंकि neet में इस तरह से क्वेश्चन आ चुका है। टीवी क्या होता है, टाइडल वॉल्यूम, ई आर वी क्या होता है, एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, I R V क्या होता है, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, और आपका आर वी क्या होता है, रेजिडुअल वॉल्यूम, वी सी क्या होता है, वाइटल कैपेसिटी होता है। सबसे पहले ये तो दिया हुआ है, ये क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है आपका फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम, और इसके अंदर क्या आता है आपका expiratory reserve volume plus R V आता है। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी।
ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो सेवन्थ देख लेते हैं। सेवन्थ में बोला गया है a healthy man can inspire और expire approximately millilitre of air per five minutes, यानी एक हेल्दी मैन जो वो कितना इंस्पायर और एक्सपायर कर सकता है मिलीलीटर ऑफ एयर। ऑप्शन दिए गए six thousand to eight thousand, sixty thousand to eighty thousand, three thousand to four thousand या फिर थर्टी थाउजेंड टू फोर्टी थाउजेंड। तो यहाँ पर सिंपल सा देखिए, यहाँ पर हमसे पहली चीज़ है फाइव मिनट्स पूछा गया है। बहुत बच्चे जो वो तुरंत सिक्स थाउजेंड टू एट थाउजेंड लगाएंगे अगर वो जल्दी से नहीं पढ़ेंगे प्योर कंप्लीट क्वेश्चन को, क्योंकि ये टाइडल वॉल्यूम ncert में पर मिनट लिखा गया, हमने यहाँ पे पर फाइव कर दिया, एक्सचेंज किया। अब पर मिनट में कितना होता है सिक्स थाउजेंड टू एट थाउजेंड, अगर हम इसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स इंटू फाइव तो कितना आ जाएगा हमारा थर्टी थाउजेंड से लेकर फोर्टी थाउजेंड तक आ जाएगा, तो हमारा आंसर आएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो एट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में बोला गया partial pressure in mm of Hg of oxygen in blood that is deoxygenated is, यानी पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन जो है वो डीऑक्सीजनेटेड में क्या होता है, equal to that of the alveoli, higher than the atmospheric air, equal to that of the tissue या फिर higher than that of the alveoli. अब सबसे पहले बात करते हैं एल्वियोलाई के अंदर पार्शियल प्रेशर कितना होता है, वो होता है वन जीरो फोर। ओके, और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के अंदर कितना होता है, वो होता है फोर्टी। तो यहाँ पर equal to that of alveoli है, जी नहीं। क्या हायर देन ऑफ एल्वियोलाई है, जी नहीं, लेसर हो सकता है। Higher than the of atmospheric air, atmospheric air के अंदर अभी देखा था वन फिफ्टी नाइन है ना, क्या हायर है, जी नहीं, उससे तो लोअर है। Equal to that of tissue, ये बिल्कुल सही है क्योंकि फोर्टी ही जो टिश्यू में होता है और फोर्टी ही क्या होता है आपका यहाँ पर होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में, तुम्हारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो नाइन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन काफ़ी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं, ध्यान से पढ़ लेना क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर नाइन है correct number of statement which are not written in a proper way, यानी हमें बताना है करेक्ट नंबर ऑफ स्टेटमेंट जो कि अच्छे से नहीं लिखी गई है। फर्स्ट स्टेटमेंट है about 96% of the oxygen is transported by RBC in the blood. Second है the 4% of the oxygenated is carried in a dissolved state through the plasma. Third है nearly 20 to 25% of carbon dioxide is transported by RBC whereas 70% of it is carried as bicarbonate. And fourth है about 5% of CO2 is carried in a dissolved state through the plasma. Pure NCERT का डाटा है ये, तो यहाँ पर हमें बताना है कि कितनी ऐसी स्टेटमेंट है जो सही से नहीं लिखी गई है, फोर, थ्री, टू या फिर वन। सबसे पहले बात करते हैं about 96% ऑफ द ऑक्सीजन। देखिए अगर मैं ncert के अकॉर्डिंग बोलूँ तो वहाँ पे 97% लिखा हुआ है, तो ये इनकरेक्ट हो गई। तब 4% जी नहीं, यहाँ पे 3% लिखा हुआ है, ये भी इनकरेक्ट हो गई। Nearly 20 to 25% of CO2 is transported by RBC where 70% is increase as bicarbonate, ये बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है। About 5% of the CO2 is carried in the dissolved state through plasma, NCERT के अंदर ये 7% लिखा हुआ है, तो ये भी इनकरेक्ट हो गई। तो टोटल नंबर ऑफ स्टेटमेंट जो कि सही नहीं लिखी हुई वो कितनी है, थ्री है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ध्यान से दोबारा पढ़ लेना अगर आपको एक बार में समझ नहीं आया।
ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो टेन है। क्वेश्चन नंबर टेन में पूछा गया which of the following statement is incorrect, कौन सी एक स्टेटमेंट है जो इनकरेक्ट है। ऑप्शन दिखा गया है, ऑप्शन फर्स्ट है haemoglobin is a red coloured iron containing pigment present in the RBC. Second है वाइटल कैपेसिटी में लिखा गया the maximum volume of air a person can breathe in after a forced expiration. C लिखा गया the nasal chamber open into the pharynx a portion of which is the common passage for the food and air. And D लिखा गया each bronchi undergo repeated division to form the secondary and tertiary bronchi and bronchioles ending up in very thin terminal alveoli. तो मैं बताना कि कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। The haemoglobin is a red iron containing pigment present RBC, ये बिल्कुल करेक्ट है। Vital capacity the maximum volume of air a person can breathe in after a forced expiration, यानी एक फोर्स्ड एक्सपिरेशन करने के बाद में टोटल जो वॉल्यूम ऑफ एयर इंस्पायर कर सकता है पर्सन उसको वाइटल कैपेसिटी बोलते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। The nasal chamber open into the pharynx a portion of which is the common passage for food air, ये बिल्कुल करेक्ट है। Each bronchi undergo repeated division to form the secondary and tertiary bronchi and bronchioles ending up in a very thin terminal bronchioles. अगर आप ncert ध्यान से पढ़ोगे तो वहाँ पे ब्रोंकियोल्स लिखा हुआ है, नॉट एल्वियोलाई। तो यहाँ पर ये जो है वो इनकरेक्ट है, तुम्हारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ध्यान से दोबारा पढ़ लेना अगर आपने ncert अच्छे से नहीं पढ़ी है तो। क्वेश्चन नंबर इलेवन है the factor are all favourable for the formation of oxy haemoglobin except one that is, यानी यहाँ पे ये बोला गया कि ये जहाँ पे जितने भी फैक्टर लिखे गए हैं वो सभी फेवरेबल है ऑक्सी हीमोग्लोबिन के फॉर्मेशन में, एक्सेप्ट वन, बट एक जो है वो फेवरेबल नहीं है। कौन सा? In the alveoli high partial pressure of oxygen, low partial pressure of CO2, low pH या फिर लोअर टेम्परेचर। सिंपल सा समझिए यहाँ पर क्या हो रहा है, अगर हम बात करें तो यहाँ पर lesser H plus ion concentration होती है। अब जितनी H प्लस आयन कंसंट्रेशन कम होगी इसका मतलब pH उतना ही ज़्यादा होगा, मतलब वो बेसिक कंडीशन होगी, एसिडिक ज़्यादा नहीं होगी। तो यहाँ पे लिखा है कि यहाँ पर लो पीएच होता है, जी नहीं, यहाँ पर हाई पीएच होता है, ये एक्सेप्ट है। तो यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है। यहाँ पर अगर ये होता कि हाई पीएच तो हम बोल सकते थे, या फिर ऐसा होता lesser H plus ion concentration तब भी सही होता, बट लो पीएच जो वो इनकरेक्ट हो जाएगा। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। इस तरह से neet 2016 में क्वेश्चन आ चुका है, तो आपको ध्यान रखना चाहिए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, every hundred millilitre of oxygenated blood can deliver around dash millilitre of oxygen to the tissue under normal physiological condition. यानी 100 मिलीलीटर ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो कितना मिलीलीटर ऑक्सीजन को जो है वो डिलीवर कर सकता है नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कंडीशन में। थ्री millilitre, four millilitre, five millilitre या फिर सिक्स मिलीलीटर। प्योर ncert आपका आंसर आना चाहिए फाइव मिलीलीटर हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, CO two carbon dioxide is carried as carb amino haemoglobin about, यानी जो सी ओ टू है उसको कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन की फॉर्म में कितनी जाती है, fifteen to twenty percent, seven percent, seventy percent या फिर twenty to twenty five percent. अभी बताया था आरबीसी की फॉर्म में कितनी जाती है, twenty to twenty five percent, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी।
ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो 14 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 हमसे पूछा गया every 100 millilitre of deoxygenated blood deliver approximately millilitre of CO2 to the alveoli. अब यहाँ पे, यहाँ पे पूछा गया कि एवरी 100 मिलीलीटर जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो कितनी CO2 को ट्रांसपोर्ट करता है, 3, 4 मिलीलीटर, 5 मिलीलीटर या फिर 6 मिलीलीटर। तो बहुत आसानी से प्योर ncert बेस्ड आपका आंसर आ जाना चाहिए। कितना होता है वो 4 मिलीलीटर होता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 15 है, a specialized center present in the medulla region of the brain which is primarily responsible for respiratory regulation. यानी एक स्पेशल सेंटर होता है मेडुला रीजन के अंदर, ब्रेन के अंदर, जो रिस्पॉन्सिबल होता है रेस्पिरेटरी रेगुलेशन के लिए। वो कौन सा सेंटर है? न्यूमोटॉक्सिक सेंटर है, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है, कैरोटिड सेंटर या फिर एओर्टिक आर्च सेंटर है। तो सिंपल है, आपका आंसर आ जाना चाहिए वो कौन सा होता है, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर होता है। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो 16 देख लेते हैं। The role of oxygen in the regulation of respiratory rhythm is, यानी रेस्पिरेटरी रिदम को बनाने में ऑक्सीजन का कितना ज़्यादा रोल है, quite insignificant, quite significant, effect by nitrogen या फिर none of these. Pure NCERT based है, ncert की लाइन ही कॉपी पेस्ट की गई है, तो आपको आंसर आ जाना चाहिए वहाँ पे क्वाइट इनसिग्निफिकेंट, यानी कोई ज़्यादा रोल नहीं है, कोई ऐसा खास रोल नहीं है ऑक्सीजन का। हाँ, कार्बन डाइऑक्साइड का बहुत ज़्यादा रोल होता है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 17 है, chronic disorder in which alveolar walls are damage due to which respiratory surface is decreased. यानी वो कौन सा क्रोनिक डिसऑर्डर है जिसके अंदर एल्वियोलर वॉल जो होती है वो डैमेज हो जाती है, जिसकी वजह से रेस्पिरेटरी सरफेस डिक्रीज हो जाता है। ऑप्शन दिए गए अस्थमा, फाइब्रोसिस, सिलिकोसिस या फिर एम्फाइसीमा। प्योर ncert बेस्ड आपका आंसर आ चुका होगा, आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी एम्फाइसीमा। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है match the column question. Match the column question में यहाँ पे दिए गए asthma, occupational respiratory disorder, emphysema and pneumotaxic centre. और इधर दिया गया cigarette smoking, inflammation of bronchi in the pons region और proliferation of the fibrous tissue. सबसे पहले हम बात करते हैं अस्थमा की। अस्थमा में क्या होता है? Inflammation of bronchi and bronchioles होता है। ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर के अंदर क्या होता है? प्रोलाइफरेशन ऑफ फाइब्रस टिश्यू हो सकता है। एम्फाइसीमा किसकी वजह से हो सकता है? सिगरेट स्मोकिंग की वजह से हो सकता है। और न्यूमोटैक्सिक सेंटर कहाँ पे प्रेजेंट होता है? इन द पोन्स रीजन में प्रेजेंट होता है। तो अब ऐसे ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट जो है वो हमारा सेकंड के साथ जा रहा है, ऐसे हमारे पास दो ऑप्शन है। सेकंड हमारे पास फोर्थ में जा रहा है, अभी भी हमारे पास दो ऑप्शन है। थर्ड हमारा जो वो फर्स्ट के साथ जा रहा है और फोर्थ हमारा थर्ड के साथ जा रहा है, तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ से ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन जो वो वापस से मैच द कॉलम है और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। मैच द कॉलम में हमें यहाँ पे दिया गया inspiratory capacity, expiratory capacity, functional residual capacity, vital capacity. और इधर यहाँ पे मिलीलीटर में दिया हुआ है 2100, 4600, 1500 और 3000।
तो हमें बताना कि कौन कितना होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं इंस्पिरेटरी कैपेसिटी की। इंस्पिरेटरी कैपेसिटी क्या होती है आपकी? वो होती है T V plus I R V. तो टी वी फाइव हंड्रेड और I R V को अगर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हम ऐड करेंगे तो वो अप्रोक्सीमेटली निकल के आएगा कितना? थ्री थाउजेंड। ओके, अब हम बात करते हैं एक्सपिरेटरी कैपेसिटी की। एक्सपिरेटरी कैपेसिटी में क्या ऐड करेंगे? T V plus I R V की जगह क्या ऐड कर देंगे? ई आर वी। यहाँ पर हम फाइव हंड्रेड प्लस क्या कर लेंगे? वन थाउजेंड। तो ये कितना निकल के आएगा हमारा? फिफ्टीन हंड्रेड निकल कर आएगा। फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम, अभी हमने बात की थी फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम क्या होता है? E R V expiratory reserve volume plus residual volume जो है वो कहलाती है हमारी फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम। तो ई आर वी कितनी होती है? ये होती है हमारी वन थाउजेंड और हम इसको क्या कर सकते हैं? इलेवन हंड्रेड। तो टोटल कितना आ जाएगा? Twenty one hundred millilitre. Vital capacity के अंदर फर्स्ट फोर आ जाते हैं, जिसके अंदर आपका टाइडल वॉल्यूम, ओके, आपका टाइडल वॉल्यूम भी आ जाता है। इसके अलावा आपका जो इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है और सॉरी एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है, ये जो है वो तीनों हमारे आते हैं। वाइटल कैपेसिटी में कौन से आते हैं? Tidal volume, inspiratory reserve volume और एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। इन सबको ऐड करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा? फोर्टी सिक्स हंड्रेड। तो हमारा इंस्पिरेटरी कैपेसिटी कितना आया था? ये आया था हमारा थ्री हंड्रेड। एक्सपिरेटरी कैपेसिटी हमारा कितना आया था? ये आया था हमारा फिफ्टीन। और हमारा फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम कितना आया था? ये आया ट्वेंटी वन। तो अब ऐसा ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट जो है वो हमारा जा रहा है किसके साथ में? फोर्थ के साथ में। तो फर्स्ट फोर्थ के साथ में हमारे पास दो ऑप्शन है। सेकंड हमारा किसके साथ में जा रहा है? थर्ड के साथ में। अब भी हमारे पास दो ऑप्शन है। थर्ड हमारा किसके साथ में जा रहा है? फर्स्ट के साथ में। और फोर्थ हमारा किसके साथ में जा रहा है? सेकंड के साथ में। तो हमारे यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लेते हैं। ट्वेंटी में हमसे बोला गया a chemo sensitive area is situated adjacent to the rhythm centre which is highly sensitive to. एक कीमो सेंसिटिव एरिया होता है जो रिदम सेंटर के पास में होता है, वो किससे ज़्यादा सेंसिटिव होता है? हाईली सेंसिटिव किसके लिए होता है? सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड के लिए, हाइड्रोजन आयन के लिए, सिगरेट स्मोकिंग के लिए, या फिर बोथ ए एंड बी के लिए। तो वो हाईली सेंसिटिव होता है both carbon dioxide and hydrogen ion के लिए। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। और हमारा लास्ट क्वेश्चन है question number twenty one, binding of oxygen and haemoglobin is primary related to. Binding of oxygen और हीमोग्लोबिन किससे प्राइमरी रिलेटेड होते हैं? पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन के साथ में, partial pressure of carbon dioxide में, हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन या फिर टेम्परेचर। ऑप्शन दिए गए वन एंड टू, यानी पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड में जो है वो आपके प्राइमरी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, या फिर one and three partial pressure of oxygen या फिर हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन के साथ में, या फिर फर्स्ट थ्री के साथ में, या फिर ऑल ऑफ दीज। तो यहाँ पर ये जो प्राइमरी रिस्पॉन्सिबल होता है इन चारों के ही साथ में, तो हमारा आंसर आ जाएगा option D all of these. तो ये सब कुछ था इस वीडियो के लिए। अगर आपको Biology एंड Chemistry के नोट्स चाहिए तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।